नमस्कार प्यारे साथियों, मैं मोनू चौधरी और Geography की इस ऑनलाइन जर्नी में आपका हार्दिक स्वागत है। Class-12th की Geography को पढ़ते हुए हम आगे बढ़ रहे थे, यानी कि क्लास 12वीं की भूगोल को पढ़ते हुए हम आगे बढ़ रहे थे और उसके अंदर हमने मानव भूगोल के जो मूल सिद्धांत हमारी जो पुस्तक है उसको हम पढ़ रहे थे। मानव भूगोल के मूल सिद्धांत जो हमारी पुस्तक है उसके 3 चैप्टर हम पूरी तरह से पढ़ चुके थे। फिर हमने चौथा चैप्टर शुरू किया था जिसके 4 लेक्चर हम सफलतापूर्वक और मस्त तरीके से ताबड़तोड़ तरीके से पढ़ चुके हैं। आज हमारा पांचवा लेक्चर है। कौन सा लेक्चर है? पांचवा, यानी कि चैप्टर 4 का पांचवा लेक्चर है। और इस लेक्चर के अंदर हम मानव विकास जो है उसकी चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि एच डी आई रिपोर्ट क्या होती है। एच डी आई रिपोर्ट क्या होती है? ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो होती है, एच डी आई जिसे कहते हैं हम, जिसे बनाने का कार्य करता है UNDP। कौन बनाता है इसको? UNDP। कब से बना रहा है? 1990 से। सबसे पहले इसकी चर्चा करेंगे हम, ये वाली, ठीक है ना। तो UNDP से बनाता है। UNDP क्या होता है? United Nation Development Programme. UNDP का मतलब क्या है? United Nation Development Programme. कैसे? ये मैंने लिखा यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट, ठीक है, प्रोग्राम। तो ये इसे बनाने का कार्य कर रहा है। कब से कर रहा है? 1990 से। दोनों नाम बड़े डिफिकल्ट से दिखाई देते हैं, दिखने में बड़े हार्ड दिखाई दे रहे हैं, लेकिन आपको समझना है। एक बार ध्यान से समझिए मेरी बात को। पूरे विश्व में मानव का विकास कैसे हो रहा है, पूरे वर्ल्ड में मानव कैसे विकसित हो रहा है, इसलिए प्रत्येक कंट्री से एक ऐसी संस्था बनाई गई है जो प्रत्येक कंट्री से जो है ना आंकड़े लेती है। कैसे आंकड़े? जैसे कि 10 कंट्री का हम एग्जाम्पल ले लेते हैं, भारत, पाकिस्तान, रूस, जर्मनी, इराक, अमेरिका, जो भी है, 10 देशों से आंकड़े लेगी। जैसे भारत से पूछेगा वो ऑफिस जो भी होगा उसको हम डिटेल से अभी देखेंगे। वो जो ऑफिस है, ये ऑफिस भारत से पूछेगा कि तुम्हारे यहाँ गरीबी कितनी है, भारत ने बता दी, तुम्हारे बेरोजगारी कितनी है, तुम्हारे शिक्षा कितनी है, तुम्हारे रोजगार कितना है, ये सारी चीज़ें जो है वो जानने का प्रयास करता है। सारी चीज़ें जानने के बाद एक रिपोर्ट बनाता है उसकी। ऐसे ही वो प्रत्येक कंट्री से जो है ये आंकड़े लेता है और प्रत्येक कंट्री से आंकड़े लेकर सारी रिपोर्ट तैयार करता है। क्या तैयार करता है? रिपोर्ट। उस रिपोर्ट को कहते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, HDI I report. उस रिपोर्ट को क्या कहते हैं? एच डी I report, जो मानव के विकास को बताती है। ये बनाता कौन है? ये बनाता है UNDP, UNDP United Nation Development Programme के तहत ये बनती है और ये 1990 से बन रही है। ये प्रत्येक कंट्री का आंकड़ा फिक्स करके, आंकड़ा तय करके बताती है, जांच करके बताती है, पूरा निरीक्षण करके बताती है कि कितना स्कोर होना चाहिए किसी देश के विकास के लिए और कितना उसका कम स्कोर है। ये पूरा स्कोर बताती है। क्या बताती है? ये जो स्कोर होता है ना, ये जीरो से लेके एक के बीच होता है। हम डिटेल से देखेंगे इसको। जीरो से लेके एक के बीच होता है, लेकिन अधिकतर देशों का है ना, कभी किसी भी देश का अभी तक 0.83 से ऊपर नहीं गया और किसी भी कंट्री का 0.268 से नीचे नहीं गया। तो ये यहाँ तक तो हाईएस्ट रहा है और यहाँ तक सबसे कम रहा है आज तक। तो ये 0.1 के बीच में जितना ही एक के पास जाता है नहीं है, देखो ये एक के पास जा रहा है, जितना एक के पास जाएगा नहीं ये उतना ही अच्छा स्कोर है वहाँ का। और जितना जीरो के पास जाता है, देखो दो सौ अड़सठ आगे, फिर सड़सठ पैंसठ ऐसा आएगा, तो नीचे जा रहा है मतलब जीरो के पास जा रहा है, ऊपर जा रहा है मतलब एक के पास जा रहा है। तो ये स्कोर इसका इस प्रकार से देखा जा रहा है। तो एच डी I report को भी आज हम समझेंगे और जानेंगे कि कौन सा देश आगे है, कौन सा देश पीछे है। फिर हम स्कोर विवरण को देखेंगे कि स्कोर में किस तरह से स्कोर को फिक्स किया जाता है। और फिर विश्व विशेष मानव विकास, मानव विकास के बारे में कुछ विशेष चीजें हैं, कुछ डिटेल वाली चीजें हैं, उनको समझने का प्रयास भी हम करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। मानव विकास मापन, मानव के विकास का मापन जो करता है ना वो एच डी I करता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स सारणी। ये देखो, ये ऐसे इस तरह से इनका ऑफिस होता है और ऐसे ये तय करते हैं। प्रत्येक देश का आंकड़ा एक व्यक्ति के पास होता है, जैसे इसके पास भारत के आंकड़े होंगे, इसके पास अमेरिका के होंगे, इसके पास जर्मनी के होंगे। फिर यहाँ जो टीम बैठी है वो डिसाइड करेगी, लिस्ट बनाएगी, ठीक है। यहाँ से फोटोग्राफर ही है ना, फोटो लेने वाला। तो ये इस प्रकार से बैठकर ये पूरी सारणी बनाते हैं। मानव विकास जो होता है ना, आप समझ तो गए होंगे मानव विकास क्या है। मानव विकास का मतलब होता है पूरे देश में, पूरे विश्व में किस देश के लोग कितना अच्छा विकास कर पा रहे हैं और किसका नहीं हो पा रहा है विकास, तो नहीं क्यों हो पा रहा है उसके पीछे कारण क्या है, और अच्छा हुआ तो उसके पीछे कारण क्या है। सारी चीजों का निचोड़ निकालने का कार्य, वॉशिंग का जो कार्य है वो एच डी I report करती है। कौन करती है? H D I report. देखो कुछ चीजें हमें मतलब हमेशा पता होना चाहिए। हमारे सामने एक बार बार शब्द आ रहा है यूएनओ, फिर हमारे सामने शब्द आ रहा है एच डी I, लेकिन इससे मिलता जुलता शब्द आ रहा है UNDP, इससे मिलता जुलता शब्द आ रहा है आईएलओ। ये चार जो शब्द है ना, बार बार आपको कंफ्यूज करेंगे, इसलिए इनको पढ़ ही डालो अभी, अभी इसी वक्त पढ़ डालते हैं इनको, है ना। यूएनओ, ध्यान से समझना है इनको, कभी भी कंफ्यूज नहीं होना इनमें। UNO, United Nation Organisation, United Nation Organisation, UNO, संयुक्त राष्ट्र संघ। क्या करता है? कोई भी देश आपस में लड़े नहीं, इसलिए शांति बनाने का कार्य कौन करता है? यूएनओ। ये क्लियर? यानी इसका काम शांति बनाना है, दो देशों में मित्रता बनाना है, कोई भी लड़े नहीं, शांति सब कुछ हो। ये न्यूयॉर्क में, अमेरिका में सत्रह एकड़ जमीन पर फैला हुआ, वो अलग बात है। यूएनओ जो है ना, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है, जिसे हम संयुक्त राष्ट्र संघ कहते हैं। इसके बाद आता है UNDP, यूनाइटेड नेशन। वो यूएन, यूएन लगा हुआ है, तो यहाँ यूएन को हम क्या कह रहे थे? यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र संघ। तो यहाँ के यूएन को भी क्या कहेंगे? यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र संघ। तो संयुक्त राष्ट्र संघ डीपी, डेवलपमेंट प्रोग्राम, विकास सूचना, विकास सूचना। तो डेवलपमेंट प्रोग्राम नहीं है, बाकी आगे वाला तो वही है। तो यूएनओ तो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ, जो मैत्री संबंध बनाता है। UNDP, United Nation Development Programme, सारे देशों की संयुक्त रिपोर्ट बनाता है, डेवलप यानी विकास कितना हुआ, ऐसा प्रोग्राम है ये। आगे बात समझ में। एचडीआई, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स, यानी कि मानव कितना विकसित हुआ है, मानव का विकास कैसे हुआ, एचडीआई तैयार करता है। आईएलओ, इंटरनेशनल यानी अंतरराष्ट्रीय, एल मतलब लेबर यानी मजदूर, ओ यानी ऑर्गेनाइजेशन, वो वाला ओ, ये वापिस ऑर्गेनाइजेशन, लेकिन ये अंतर्राष्ट्रीय लेवल का मजदूर संगठन है, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन यानी आईएलओ। तो ये चारों इसी लेसन में, अब आपको कंफ्यूज नहीं होगा मेरे हिसाब से। अब पढ़ क्या रहे हैं? एचडीआई तैयार कौन करता है इसको? UNDP. आ रही बात समझ में? रिपोर्ट तो एचडीआई पढ़ रहे हैं, लेकिन तैयार कौन करता है? UNDP. देखिए कैसे, जीरो से एक के बीच स्कोर पर आधारित है। मैंने आपको पहले ही बताया, जो एचडीआई जो रिपोर्ट होती है ना, एच डी आई, ये हमेशा जीरो से एक के बीच होती है। एक, एक के पास आ रही है मतलब देश विकास कर रहा है, देश क्या कर रहा है? विकास कर रहा है। जीरो के पास में आ रही है, इसका मतलब देश माइनस में जा रहा है, कमजोर होता जा रहा है, कैसा? पिछड़ रहा है, पिछड़ रहा है कोई देश। जैसे मैं उदाहरण देता हूं, एक देश है zero point two six eight, इससे नीचे ये कभी नहीं आई रिपोर्ट। तो देखो ये जीरो के पास में जा रहा है, थोड़े दिन बाद हमने देखा रिपोर्ट को, तो ये जीरो पॉइंट सिक्स टू एट हो गया, यानी बढ़ी है ना, मतलब जीरो के पास में नहीं जा रही, जीरो से आगे जा रही है, आगे जा रही है मतलब एक की तरफ जा रही है, और एक की तरफ जा रही है मतलब क्या है, विकास। कुछ दिन बाद हमने देखा ये देश जो है ना जीरो पॉइंट, वैसे जाती नहीं है इससे कम, लेकिन उदाहरण के लिए हम पढ़ रहे हैं जीरो हो गई यहाँ पे, zero point two six zero हो गई, मतलब जीरो के पास में जा रही है। कुछ दिन बाद हमने देखा zero point one six eight हो गई, जीरो के पास आ रही है, जीरो के पास आ रही है, मतलब देश पिछड़ रहा है। कुछ दिन बाद हमने देखा अचानक से लोग कमाने लग गए, शिक्षा स्वास्थ्य सब सुधर गया, किसी देश ने फंड दे दिया और देश अचानक से विकसित हो गया, 9.83 हो गई। तो एक के पास जा रही है, एक के पास जा रही है मतलब विकास हो रहा है। हमेशा याद रखना है, एचडीआई रिपोर्ट जीरो से एक के बीच में देखी जाती है, UNDP द्वारा निकाली जाती है, 1990 से निकाली जा रही है। कब से निकाली जा रही है? 1990 से। इसमें सबसे पहले किस पर जोर दिया जाता है? एचडीआई जो रिपोर्ट होती है ना, सबसे पहले किस पे जोर दिया जाता है? स्वास्थ्य और शिक्षा संसाधनों पर कार्य करता है। स्वास्थ्य और शिक्षा संसाधन, यानी आपको ट्रिपल एस याद रखना है, एस क्यूब। एचडीआई रिपोर्ट किस पर? सबसे पहली बात क्या याद रखना है आपको, सबसे पहले याद रखना है एचडीआई रिपोर्ट UNDP निकालता है। कौन निकालता है? UNDP. कब से निकाल रहा है? 1990 से। ये कहां से कहां तक नापी जाती है? जीरो से एक तक। UNDP जो है 1990 से निकाली जा रही है। UNDP जो है यानी रिपोर्ट जो है, इसको एचडीआई रिपोर्ट कहते हैं। UNDP निकालता है इसको तो UNDP रिपोर्ट कह देते हैं इसको, कई लोग इसको एचडीआई रिपोर्ट कह देते हैं। 1990 से निकल रही है। लेकिन महत्वपूर्ण यह है, ये कहां से कहां तक नापी जाती है? जीरो से एक। एक की तरफ आंकड़ा बढ़ रहा है मतलब देश विकसित हो रहा है। जीरो की तरफ आंकड़ा आ रहा है, धीरे धीरे नीचे आ रहा है, जीरो की तरफ बढ़ रहा है मतलब नीचे आ रहा है, तब देश पिछड़ रहा है। तो नॉर्वे जैसे देश है उनका आंकड़ा बहुत आगे चला गया। कहते हैं कि वैसे तो इसको देखा किससे जाता, आज तक है ना 0.983 से ऊपर नहीं गया कोई भी देश, आज तक 0.268 से नीचे नहीं आया कोई भी देश। और वैसे अगर देखें तो जिसकी 800 के आसपास ये आती है, 0.800 के आसपास रहती है, वो देश अच्छा विकसित है। और 550 से नीचे जो है नहीं आनी चाहिए, वो देश पिछड़ा हुआ माना जाता है। तो 800 से 550 के बीच में यह आंकड़ा रहना चाहिए, ये तो रहना चाहिए, हमारा सोचना है। लेकिन एक्चुअल में हम देखें तो 9.96983 से ऊपर कोई गया नहीं और 0.268 से नीचे कोई आया नहीं। लेकिन देखा किससे जाता है, मान्य आंकड़ा कौन सा है? जीरो पॉइंट जी, जीरो से वन तक, एक से जीरो तक या जीरो से एक तक, ऐसे बोलना है इसको, जीरो से एक तक। अब इसमें देखा क्या जाता है? शिक्षा स्वास्थ्य संसाधन, शिक्षा स्वास्थ्य संसाधन, ठीक है। निष्पादन पर कार्य, किसी देश का विकास कैसे करना है, उस देश को अपने अंदर क्या मिलाना है और क्या हटाना है, क्या तो निष्पादन करना है और क्या उसको हटाना है, ये काम देखती है कौन? ये। इसमें तीन चीजों को देखा जाता है, शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधन, इसलिए मैंने लिखा एस थ्री। स्वास्थ्य में क्या, लोगों के जीवन की कितनी आस है, साठ साल जिएगा, सत्तर साल जिएगा, किस देश में कितनी आस है। ज्यादा धूम्रपान करने वाले कंट्री है तो लोग कम जीते हैं, तो जीवन प्रत्याशा कम होती है। शिक्षा में क्या देखा जाता है, शिक्षा व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करती है, सब कुछ विकसित कर देती है। शिक्षित व्यक्ति रोजगार भी ले लेता है, सब कुछ ले लेता है, शादी भी कर लेता है ना। प्रौढ़ साक्षरता, किसी देश में बूढ़े जो लोग होते हैं, पुराने ओल्ड जो लोग होते हैं, वो कितने पढ़े लिखे हैं, ये भी इसके अंदर देखा जाता है। इसके अलावा संसाधन, संसाधन मतलब आर्थिक यानी पैसा कितना है और देश का विकास कैसे हो रहा है, ये भी इसमें देखा जाता है। यानी इसको मैं पूरा समझाता हूं। H D I report, human development index, UNDP United Nation Development Programme द्वारा, H D I report UNDP द्वारा 1990 से निकाली जा रही है, हर साल निकाली जा रही है। इसमें किसी देश में कितनी शिक्षा है, किसी देश का स्वास्थ्य वहां के लोगों का कैसा है और किसी देश में संसाधन कितने हैं, इन तीनों चीजों को देखा जाता है। और ये आंकड़ा जो होता है ये जीरो से एक के बीच देखा जाता है। कभी भी कोई देश 0.983 से ऊपर नहीं गया और कभी भी कोई देश 0.268 से नीचे नहीं आया। जिस देश का आंकड़ा एक की तरफ बढ़ता है वो देश विकसित और विकासशील माना जाता है, और जिसका आंकड़ा जीरो की तरफ आ रहा है, एक से नीचे की तरफ आ रहा है, वो देश अल्प विकसित या पिछड़ा हुआ माना जाता है। जैसे किसी देश का आंकड़ा जीरो पॉइंट आठ सौ, eight double zero, zero point seven double zero ऐसे आ रहा है तो वो विकसित है। जैसे किसी का आंकड़ा धीरे धीरे नीचे आ रहा है जीरो की तरफ तो वो अल्प विकसित है। इसमें स्वास्थ्य जो है उसमें लोगों की जीने की आस कितनी है इसको देखा जाता है। इसमें शिक्षा जो है वहां की साक्षरता, बुजुर्ग लोग वहां के कितने पढ़े लिखे, इसको देखा जाता है। इसमें संसाधन जो है, इसमें वहां के देश जो है, उस देश के जो लोग हैं वो अपना व्यवसाय क्या करते हैं, उनका कार्य क्या है, ये सामाजिक और आर्थिक विकास की बात करते हुए आगे बढ़ता है। तो ये थी, क्या थी एच डी I report. कहां से कहां तक? जीरो से एक तक। क्या देख रहे हैं? शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधन। कुछ याद नहीं करना, बिल्कुल सिंपल चीज है। UNDP, खाली रजिस्टर लेकर आंख बंद करके लिखना है। आंख बंद कर दोगे तो लिखोगे कैसे, है ना? मतलब पहले रिवाइज करना और फिर खोल के लिखना है ना। UNDP, HDI लिख दिया। 1990, यानी 1990 से निकल रही, प्रत्येक वर्ष जीरो से एक के मध्य देखी जाती है। Zero point nine eight three से ऊपर नहीं गई, zero point two six eight से नीचे नहीं आई। इसमें शिक्षा, स्वास्थ्य और संसाधन को देखा जाता है, बस इतनी तो बात है। आगे बढ़ते हैं।
स्कोर एक के जितना निकट होगा, ये हम पढ़ चुके हैं, मानव विकास उतना ही अधिक होगा। ये जीरो है और ये एक है। अब जैसे कोई आंकड़ा यहां से चलना शुरू हुआ 0.983, ठीक है, थोड़े दिन बाद देखा 0.986, बढ़ा है ना, थोड़े दिन बाद देखा 0.999, क्या इससे ऊपर जाएगा? क्योंकि एक से ऊपर तो जा ही नहीं सकता ना, तो ये बढ़ रहा है, जीरो की तरफ आ रहा है, ये जीरो की तरफ आ रहा है, मतलब कोई देश क्या है, विकास कर रहा है। क्या कर रहा है? विकास। लेकिन आज तक वैसे ये इससे ऊपर गया नहीं है किसी कंट्री में। ये तो मैं तो उदाहरण दे रहा हूं आपको, एग्जाम्पल दे रहा हूं। जीरो किसी देश का मान लो 0.268 है, थोड़े दिन बाद देखा 0.262 हो गया, थोड़े दिन बाद देखा 0.252 हो गया, थोड़े दिन बाद देखा 0.542 हो गया। मतलब जीरो की तरफ आ रहा है ना, कम होता जा रहा है, कम होता जा रहा है, तो देश पिछड़ रहा है। लेकिन ये मैंने एग्जाम्पल दिया क्योंकि इससे कम कभी आया नहीं है, तो ये उच्च और निम्न मैंने लिख दिए, आज तक इससे ऊपर नहीं गया और आज तक इससे नीचे नहीं आया। <clears throat> ये बात आपको समझ में आ गई होगी। तो बहुत सिंपल है एसडीआई रिपोर्ट, बहुत ही सिंपल, कुछ भी नहीं है एसडीआई रिपोर्ट में, सिर्फ ये देखना पड़ता है। लेकिन इसको पढ़ने के लिए हमें जिन चीज़ों की जरूरत होती है, इसमें क्या देखा जाता है, इसमें चार चीज़ें देखी जाती है। कितनी चीज़ें देखी जाती है? चार। और फिर उन चार चीज़ों को समझने के लिए चार चीज़ें और देखी जाती है, जो हमने लेक्चर थ्री और लेक्चर फोर में पढ़ी थी। लेक्चर थ्री में हमने पढ़ा था, चार चीजें पढ़ी थी थ्री लेक्चर में हमने, मानव विकास चार स्तंभ, याद आ गया आपको, स्तंभ यानी मानव का विकास करने वाले चार स्तंभ पढ़े थे हमने। फिर हमने पढ़ा इन चारों स्तंभों को जो साथ देते हैं, जो चारों स्तंभों को बनाकर चलते हैं, वो साधन कौन से हैं? मानव विकास साधन, जिसको हम उपागम कहा करते हैं। क्या कहा करते हैं? उपागम। तो ये एक, दो, तीन और चार, ये भी एक, दो, तीन और चार, ये चार चार पॉइंट पढ़े थे आपने, अगर पीछे पढ़ा है तो, नहीं तो मेरी गलती नहीं है भाई, मैं पढ़ा चुका हूँ है ना। तो मानव विकास के चार स्तंभ जो होते हैं, ये स्तंभ प्राप्त करने के लिए मानव विकास के साधनों को पढ़ना पड़ता है, और साधन जब प्राप्त हो जाते हैं जब एचडीआई रिपोर्ट बन जाती है। लेकिन थोड़ा थोड़ा मैं बता देता हूँ। सबका सम्मान विकास हो, सब में समानता हो, समता होनी चाहिए, सब में क्या होनी चाहिए? समता। सबका सौ परसेंट विकास हो, सबका सौ परसेंट पोषण हो, देश की उत्पादकता अच्छी चले, देश में पैसा आए और देश का प्रत्येक व्यक्ति सशक्त हो, सशक्तिकरण। ये चार चीजें किसी भी देश में होती है ना, ये तीसरा लेक्चर है, चार चीजें किसी भी देश में होती है ना ये वाली, तो वो देश आगे बढ़ना शुरू हो जाता है। और इन चारों चीजों को प्राप्त करने के लिए ये चार तो स्तंभ है देश के, किसी भी देश को चलाने के लिए चार चीजें होना चाहिए, तभी वहां का मानव क्या कर पाता है, विकास कर पाता है। लेकिन ये चार चीजें प्राप्त करने के लिए क्या करना पड़ेगा, उस देश की आय अच्छी होनी चाहिए, आय के साधन अच्छे होने चाहिए, उस देश में कल्याण की भावना और सरकार की योजना कल्याणपरक होनी चाहिए। सरकार की योजना कैसी होनी चाहिए, कल्याणपरक होनी चाहिए। उस देश में जो है वहां के जो आधारभूत व्यवस्थाएं जो है, शिक्षा, स्वास्थ्य, आधारभूत जो व्यवस्थाएं वो अच्छी होनी चाहिए और वहां के लोगों को मजबूती देने के वहां के प्रयास होने चाहिए। ये चार चार चीजें जब किसी देश को मिल जाती है तो वहां अपने आप ही स्कोर जो है किसकी तरफ चला जाता है, एक की तरफ, और रिपोर्ट धीरे धीरे अच्छी आना शुरू हो जाती है। तो समझा आपने अच्छे से इस बात को समझे, आगे बढ़ते हैं। विशेष मानव विकास रिपोर्ट HDI, देखा आपने, आपको इस लेसन का निचोड़ अब धीरे धीरे आपके सामने आने लगा है। सबसे पहले आपको इस लेसन में वृद्धि और विकास की परिभाषा पढ़ी थी। वृद्धि और विकास दोनों अलग अलग हैं। वृद्धि दिखाई देती है, विकास दिखाई नहीं देता। वृद्धि नकारात्मक सकारात्मक दोनों होती है, विकास सिर्फ सकारात्मक होता है, ठीक है ना। तो ये चीज आपको आनी चाहिए। उसके बाद चार स्तंभ, स्तंभ, उसके बाद विकास का क्रम, कौन सा विकास, साधन, उपागम, और फिर हम झूलने लग गए HDI report में जो चली जा रही है। जीरो से एक के मध्य देखी जाती है, कहां से कहां तक देखी जाती है, जीरो से एक के मध्य। कौन तैयार करता है, UNDP। कब से तैयार कर रहा है, 1990 से। हर वर्ष यानी प्रतिवर्ष, प्रतिवर्ष, इस प्रकार से। इसके बारे में विशेष क्या है ये हम देखने वाले हैं कि विशेष क्या जानकारी है इसके बारे में। मानव विकास प्राप्तियों का मापन ये हम जानते हैं, यानी कि HDI जो रिपोर्ट होती है मानव विकास की जितनी भी प्राप्तियां होती है, जितनी भी वस्तु होती है, उनका आंकलन करती है, उनका संकलन करती है और फिर रिपोर्ट तैयार करती है। ये उपलब्धि पर कार्य करता है। इनके पास जो भी आंकड़े होते हैं ना उनसे रिपोर्ट बना देते हैं। ये सर्वाधिक विश्वसनीय नहीं है, नहीं है, फिर क्यों पढ़ा इतना? लेकिन ये सजग कर देता है। कोई भी ज्यादा विश्वसनीय आंकड़े जो होते हैं ना वो एग्जैक्ट नहीं होता है, बिल्कुल ट्रू नहीं होते हैं, ऊपर नीचे भी होते हैं। लेकिन इसमें जो भी होता है ना वो देश को सजग कर देता है। कोई किंतु परंतु पट परंतु का थोड़ा बहुत आ सकता है, बाकी ये सजग जरूर कर देता है। ये कभी भी ऐसा नहीं कहता कि भूटान अमेरिका से आगे निकल गया, ये कभी भी ये नहीं कहता कि अमेरिका जो है भूटान से पीछे रह गया। एक दो पॉइंटों का फर्क आता है, बाकी इतनी विश्वसनीय इसको नहीं माना जाता है, इतनी गलत भी इसको नहीं माना जाता है। एचडीआई रिपोर्ट को किसको हंड्रेड में से हंड्रेड परसेंट पूछा जाएगा एग्जाम में एचडीआई रिपोर्ट, इसलिए इतना जोर दे रहे हैं हम। ये वितरण के संबंध में मौन है, मतलब ये ज्यादा ये नहीं ज्ञान देता है, ये ज्यादा ज्ञानी नहीं बनता है। इसके बाद जो आंकड़े होते हैं ना उसकी रिपोर्ट बनाता है और पेश कर देता है प्रत्येक कंट्री को। ये ऐसे नहीं कहता तुम्हें ऐसा करना चाहिए, तुम ऐसे करते तो ये हो जाता, तुम परमाणु हथियार नहीं खरीदते, देश के लोगों को शिक्षित करते तो तुम बहुत आगे निकल जाते। ये ज़्यादा जो है वितरण के संबंध में ज्ञान का वितरण है ना, वितरण का मतलब यहाँ ज्ञान शब्द के लिए प्रयोग है। ये आईएलओ द्वारा चालू किया गया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज। तैयार कौन करता है? UNDP. देखो एक सीक्वेंस बन गया बहुत प्यारा। आईएलओ ने, किसने? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, आईएलओ ने यूएनओ को कहा, किसको कहा? यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन को, कि UNDP के तहत, किसके तहत? UNDP के तहत हमें साथ लेकर आप प्रत्येक देश की एचडीआई रिपोर्ट बनाओ। ये पहले 1990 में बनी। ये आगे नीचे जो लिख रहा हूँ ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज लिख रहा हूं मैं। आईएलओ ने यूएनओ को कहा, इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन ने यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन को कहा, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन डेवलपमेंट जो प्रोग्राम है उसने ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बनाई। इतना गड़बड़ हो गया है ना, इतनी इंग्लिश में मत बोलो सर। आईएलओ ने यूएनओ को कहा, यूएनओ ने UNDP को कहा कि तुम आईएलओ को साथ लो और एचडीआई रिपोर्ट बनाओ 1990 से, जो प्रत्येक देश की तैयार होगी और जीरो से एक के बीच आंकड़े निकालेगी। और जैसे ही आंकड़े एक के पास जा रहे हैं मतलब देश तरक्की कर रहा है, और जैसे आंकड़ा जीरो के पास आ रहा है मतलब देश पिछड़ रहा है। ये वितरण के मामले में मौन रहेगा, किसके मामले में? वितरण के मामले में। और ये हम जानते हैं कि इसकी विश्वसनीयता बहुत ही कम है। बताओ समझ में आया कि नहीं आया? आया कि नहीं आया? ये था आपका लेक्चर, बहुत शानदार वाला, मस्त वाला, धुआंधार वाला। आपको अच्छे से पढ़ना है, मन लगा के पढ़ना है। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।